Viewers, हमारी लाइफ में हमारी मदर्स, हमारी माएँ न जाने कितने रोल अदा करती हैं। कुक, टीचर, लॉयर, गाइड और सबसे अहम हमारी सीक्रेट कीपर, हमारी पहली राजदार हमारी माँ होती हैं, जो हमारी एंजाइटी, हमारे स्ट्रेस, हमारे इश्यूज़ को हल करने की पूरी कोशिश करती है। लेकिन आज मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगी। हम में से कितने ऐसे हैं कि जब हम अपनी मदर्स को परेशान देखते हैं तो उनसे पूछते हैं कि आखिर आप क्यों इतनी परेशान हैं? हम जब अपने फ्रेंड्स को, अपने दोस्तों को परेशान देखते हैं तो हम कहते हैं ना, चल let's go out for a coffee, हम चलकर बात करते हैं। क्या हम यही एटीट्यूड अपने पेरेंट्स के साथ रखते हैं? When was the last time जब आपने अपने पेरेंट्स से ये कहा था, come let's go for a walk, let's talk? कब आखिरी बार हमने उनसे पूछा था कि वो क्यों बेचैन है, आजकल क्यों वो बात बात पर लड़ती है, क्यों बात बात पर बिगड़ती है? क्या सिर्फ ये हमारी माँ बाप की जिम्मेदारी है कि वो हमारा ख्याल रखें? क्या ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है? ऐसे ही चंद सवालों के जवाब हम आज आप तक पहुंचाएंगे प्रोग्राम Youth Patrol में। तो आइए सबसे पहले इस्तकबाल करते हैं Dr. Ali Akbar Gabhrani का, जो कि एक काउंसलर और साइकोथेरेपिस्ट हैं। डॉक्टर सलाम अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
हर बार की तरह इस बार भी हमारे पास काफ़ी सारे सवालात आए हैं। इस बार काफ़ी सवालात ऐसे हैं जो बच्चों का कहना है कि उनके पेरेंट्स उन्हें नहीं समझते हैं, तो वो जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स होने लगती है बच्चों में और पेरेंट्स में, उस पर बेस्ड है। सो शैल वी स्टार्ट?
बिस्मिल्लाह।
जी, हमारा जो पहला सवाल है वो कुछ इस तरह है। For as long as I can remember, I have had a poor relationship with my mother. I can't recall her showing me any signs of love or support. I never have been able to talk to her about my problems. And when I do, she either shouts, making me feel dumb, or takes the opportunity to tell me about her issues instead. It's all about her. I have reached the point where I don't like spending time with her. Please help. इनका ये कहना है व्यूअर्स के इनकी जो मम्मी है, इनकी जो मम्मा है, उनके साथ इनका जो बॉन्ड है वो कुछ अच्छा नहीं है। इन्हें ये लगता है कि इनकी जो मम्मा है वो इनसे शायद प्यार नहीं करती या इनको सपोर्ट नहीं करती। साथ ही इनका कहना है कि जब भी ये बात करने की कोशिश करती है तो या वो इन्हें चिल्ला देती हैं या दूसरा वो अपने मसले इन्हें बताने लगती हैं। अब बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि ये इनके साथ रहना, टाइम स्पेंड करना पसंद नहीं कर रही हैं।
पहले तो मैं जो लड़की है, जो बच्ची है, उसको मुबारकबाद देना चाहूँगा
जी, ओके,
कि एटलीस्ट इतना माइन्यूटली अपनी मम्मी का बिहेवियर ऑब्जर्व किया आपने।
राइट,
कि क्वेश्चन यहाँ तक आ गया।
जी।
सबसे पहला सबसे पहला बिफोर स्टार्टिंग माय आंसर मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा मेरी बच्ची को कि आप यहाँ से शिफ्ट कर लो अपना कॉग्निशन। लास्ट सेंटेंस क्या आपने बोला?
I have reached the point where I don't like spending time with her.
तो पहले शिफ्ट कर लो कि she is my mama, I love her and I will start working on myself, on on myself, मतलब बच्ची बेटी के बारे में बोल दो, I will start, she is my mom, I love her, I will start working from my end.
Myself. Okay. हाँ जी जी। अच्छा, अपने एफर्ट्स लें।
अपने एफर्ट्स और अपना कॉग्निशन बदलना है।
Okay.
कॉग्निशन मीन्स थॉट, अपना परसेप्शन बदलने का है।
थॉट्स या जी
देखिए बहुत अच्छा लगता है ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी और ये ज़माने के बच्चे लोग माशाल्लाह इतने मेच्योर्ड है कि अपने माँ बाप के बिहेवियर को नेशनल टेलीविज़न तक लाते हैं और ये एक्सपेक्ट करने के बाद में कि भाई कुछ सॉल्यूशन मिलेगा कि मेरी मम्मी जो है वो करेक्ट हो जावे।
जी जी।
See the intention is too big.
करेक्ट हो जाए जी। Right, she is ready to take efforts. जी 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 एग्जैक्टली।
तब तक तो यहाँ पे आया है ना, उनका इंटेंशन के लिए मुबारकबाद है उसको, सल्यूट।
राइट राइट।
कभी कभी क्या होता है कि बच्चे जो मेच्योर्ड होते हैं ना, उनको अपना रोल बदलना पड़ता है।
एज इन
मैं समझाने के लिए बात बोलता हूँ, ये बच्ची को बोलता हूँ कि आप अपनी मम्मी की मम्मी बन जाओ,
अपनी मम्मी की मम्मी बन जाए तो उससे क्या होगा?
फॉर अ रोल, अपने रोल बदलोगे ना आप।
जी जी
अभी अपना, आप, आप बेटी हो, आप रोल बदल के उसकी माँ बन जाओगे।
जी। राइट।
अभी आप क्या देखोगे उसको
As a child.
As a child कि मेरी बेटी है ये, इसको क्या तकलीफ है, ये क्यों चिल्ला रही है,
Oh, you will try to understand her.
Her perspective, Her emotion.
Right. जी जी।
क्या आप उसको बोलोगे, आप उसको पहले ऑब्जर्व करोगे कि ये कौन सी बात पे ट्रिगर हो जाती है,
ओके।
कौन सी बात पे रिएक्टिव हो जाती है, कौन सी बात पे एकदम फ्लेयर हो जाती है।
राइट। या नोटिस करने लगेंगे।
देन फिर एक दिन उसके बाद में समझाओगे मम्मा आज क्यों, आज आई डोंट नो आप क्यों इतना, मतलब इतना फ्लेयर अप हो गए, इतना रिएक्ट, हालांकि छोटी सी बात थी,
रिएक्ट कर रहे हैं जी। अच्छा, जब वो काम हो जाए तब बोलें।
एकदम काम, एकदम ठंडी हो जावे, दो ग्लास पानी पिला देगा पहले उसको। उसके बाद में बोलेगा मम्मा I was observing you, आप बिल्कुल एकदम, मतलब उसका अनकॉन्शियस जो बिहेवियर है ना, आप उसके बिहेवियर को अवेयर करा रहे हो, इंसाइट दे रहे हो उसको, इंसाइट दे, उसको अकल दे रहे हो, मम्मा को अकल दे रहे हो कि मैं, क्योंकि वो बेचारी तो अनकॉन्शियसली कर रही है।
एड्रेस कर रहे हैं उन्हें। जी जी जी। राइट राइट, बिल्कुल।
अब आप जब भी उसको आईना दिखाया, she will realise oh my God I was doing this thing,
मैंने ऐसा किया। जी
mama I am there with you. कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं ये जो मेरी बहन है, जो मम्मी है, उसका और अपने हस्बैंड के रिलेशंस में तनाव है।
अच्छा, यानी कि बच्ची के मम्मी डैडी।
हाँ, अपना जो इमोशन है वो अपने हस्बैंड के ऊपर एक्सप्रेस नहीं कर पा रही है,
ओके okay, so this is displacement of anger.
तो अपने बच्चे के ऊपर आ रहा है। Displacement of anger, yes.
Okay
Now माशाल्लाह बच्ची इतनी मैच्योर्ड है कि उसको अपनी माँ को समझाना है, उसकी अपनी माँ का जो अंदर का जो हर्ट है उसको हील करना है,
जी, राइट, ओके ओके, यानी जिस तरह हम हमेशा कहते हैं ना कि माँ बच्चे की दोस्त होती है, तो इन्हें यहाँ रोल्स चेंज करने हैं।
इन्हें रोल चेंज करके अपनी माँ का दोस्त बन जाना है
ओके जी,
और उसके हर्ट को हील करना है।
राइट
और ये जो फ्रस्ट्रेशन आ रहा है ना, ये she is asking for validation, मैं इंपॉर्टेंट हूं, उसको फील कराओ इंपॉर्टेंट हो तुम, हमारी फैमिली की मम्मी हो, you are the most important person in this planet.
जी,
कैसे फील कराओगे?
उनके साथ टाइम स्पेंड करके,
टाइम स्पेंड करके, छोटी सी गिफ्ट लाके, एक गुलाब का फूल ले आओ, एक रुपए की इक्लेयर ले आओ,
राइट, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। पेरेंट्स के लिए मैटर क्या करता है, इमोशंस ही मैटर करते हैं ना, उन्हें बड़ी चीज़ नहीं चाहिए होती।
हाँ, उसको ऐसा लगेगा, इंपॉर्टेंस फील होगा कि there is somebody on this planet who cares for me.
Who cares for me. Exactly exact
फिर वो आपकी बताएंगे कि बेटा मेरे को ये परेशानी है, ये तकलीफ है।
जी,
Then hold her very tightly. आप तो अच्छी हो माशाल्लाह, इतनी इंटेलिजेंट हो, यहाँ तक क्वेश्चन आए, इसने ऑब्जर्वेशन किया।
राइट राइट एग्जैक्टली जी जी,
And if she needs help give her help, if she needs friendship give her friendship, if she needs validation give her validation.
friendship, Exactly exactly. हम दोस्तों के लिए बहुत एफर्ट्स लेते हैं, माँ बाप के लिए भी ले ही सकते हैं ना, लेना ही चाहिए, लेना ही चाहिए।
बिल्कुल लेना ही चाहिए, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
Exactly exactly.
हाँ
Thank you so much doctor. I think ये मैसेज सिर्फ हमारी सिस्टर के लिए नहीं है, बल्कि जितने यंगस्टर्स हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, बहुत सारे बच्चे ये फील करते हैं कि you know मेरी मम्मा या मेरे डैडी मुझसे प्यार नहीं करते, टाइम नहीं देते, चिल्लाते हैं, बात नहीं सुनते हैं। ठीक है, रिलैक्स,
प्लीज़ मैं आपकी बात काटता हूँ, वो प्यार करे कि ना करे, आप करो उसको।
आपको करना है।
ये थॉट आनी ही नहीं चाहिए कि मेरे मम्मी डैडी मुझे प्यार नहीं करते।
हाँ
मैं आपकी बात काट के बोल रहा हूँ, मुझे नहीं बोलना चाहिए, बट मैं भी थोड़ा all set and done.
जी,
I love my mummy and daddy unconditionally, fully hundred percent.
unconditionally, Exactly,
दुनिया में मेरे सारे दोस्त के आगे मेरे मम्मी डैडी.
होना ही चाहिए, होना ही चाहिए, right जी, डेफिनेटली Change, exactly.
See the change in you, इंशाल्लाह इंशाल्लाह you will see the change.
आपसे यही कहना चाहेंगे सिस्टर कि दुनिया में ऐसे बहुत सारे रिश्ते होते हैं जिन्हें हमसे मॉनेटरी एक्सपेक्टेशंस होती है, गिफ्ट्स की एक्सपेक्टेशंस होती है, जो हमसे अलग तरह की एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। लेकिन अगर हम बात करें हमारे पेरेंट्स की, उनकी हमसे क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं? हम उन्हें समझें, उनके साथ टाइम स्पेंड करें, उनकी केयर करें, और ये वही चीज़ें हैं जो वो हमारे लिए डे वन से कर रहे हैं।
तो क्या हम ये उनके साथ नहीं कर सकते? जिस तरह डॉक्टर ने कहा, आप अपना रोल चेंज कीजिए, आप उनकी माँ बन जाइए, आप उनकी दोस्त बन जाइए, आप उनसे बात करें। जब वो गुस्से में है या आपसे कुछ कह रही है, उस वक्त आप सुन लें, ठीक है, पंची पंचिंग बैग बन जाइए, लेकिन जब वो शांत हो जाए तब आप उनसे कहिए कि मम्मा आज आपने ऐसा किया, आपने ऐसा बोला। जब आप अपनी अप्रोच बदलेंगी तो उनका एटीट्यूड अपने आप बदल जाएगा। And if she is hurt, it is your responsibility to heal her. Right doctor? We'll move on to the next question.
माशा, very good, Please.
As an introvert, I don't mind being alone, but I also know the importance of people in my life. The issue is also painful to me because my family doesn't understand. I am tired of answering their questions, questions like, why don't you go out? You hardly leave the house. Please help. Uh, इनका कहना है कि ये इंट्रोवर्ट है, यानी जो ज़्यादा लोगों से बात करना, घुलना मिलना पसंद नहीं करते हैं, इन्हें अकेला रहना पसंद है। पर ये कहते हैं कि इन्हें पता है कि इनकी ज़िंदगी में जो इम्पोर्टेंट लोग हैं उनकी अहमियत कितनी है। इन्हें ज़्यादा बुरा इसलिए लग रहा है ताकि इनकी फैमिली, इनकी मम्मा नहीं समझ रही है। वो अक्सर इनसे कहती रहती है कि आप घर के बाहर जाइए, आप अक्खा टाइम घर में क्यों रहते हैं। क्या कहेंगे डॉक्टर?
मुझे ऐसा लगता है कि your non assertiveness is the problem.
ये इन्हें ज़्यादा असर्टिव होने की ज़रूरत है इस बात पे कि ये इंट्रोवर्ट है अपने पेरेंट्स के सामने।
Yes yes yes, उनको नहीं समझता है ना, तो आप उनको बिठ के बिठा के समझाओ कि मैं इंट्रोवर्ट हूँ, मेरे को एक्सटर्नल एनर्जी की ज़रूरत नहीं है,
जी, बट डॉक्टर पेरेंट्स ये बात नहीं समझते ना, उन्हें लगता है सोशल सर्कल होना चाहिए।
सोशल सर्कल नहीं होना चाहिए। मैं नहीं बता रहा हूँ आपको, आप उनको बैठ के समझाओ, आप अपने भी थॉट को बदलो, अपने भी रिलेशनशिप को बदलो।
जी जी, ओके,
आपके जो घर के जो वेरी वेरी क्लोज मेंबर है ना,
जी, जिनसे आप अटैच्ड हो।
उससे आप खुल जाओ।
ओके,
जो एकदम नियर एंड डियर जो हमारे क्लोज, अपार्ट फ्रॉम फैमिली, हमारे जो क्लोज रिलेटिव्स होते हैं ना,
जी जी।
जो दो चार होते हैं, जिससे आपका दिल मिलता है, जिसके आपके थॉट मिलते हैं, जिसके आप इंटेलेक्चुअल बात कर सकते हो, उसके साथ बात करना शुरू कर दो।
जी। जी, ओके,
और मम्मा को बताओ कि मम्मा I am happy in my world, I am not extrovert, मुझे बहुत ज़्यादा बाहर के लोगों के साथ में मज़ा नहीं आती है।
एक्सप्लेन करें।
एक्सप्लेन करें, मेक देम अंडरस्टैंड। ये एक पर्सपेक्टिव हुआ, ये एक सॉल्यूशन हुआ। दूसरा सॉल्यूशन, आप अपनी फैमिली से थोड़ी ज़्यादा बातें करने लगे, कनेक्ट हो जाइए और मम्मी डैडी के साथ आप बोलो कि मम्मा डैडा will go for a walk.
ओके, जी, Okay,
आप भी घर से बाहर निकलोगे, वो भी आपके साथ निकलेंगे, थोड़ी ऑक्सीजन भी मिलेगी, थोड़ी एनर्जी एक्सचेंज होगी।
वो भी आपके साथ निकलेंगे। जी जी,
उनका ये जो एप्रीहेंशन है ना कि घर में घर में घर में,
चेंज होगा।
आप बाहर निकलोगे, आपकी एक्सरसाइज होगी, आपका भी थॉट बदलेगा, आपको भी अच्छा लगेगा,
जी। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, उनका भी स्ट्रेस कम होगा।
उनका भी स्ट्रेस कम होगा।
जी बिल्कुल।
And all set and done, आपको बैठ के एक्सप्लेन करना।
करना है जी। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम काफ़ी बार हमारे क्वेश्चंस में डॉक्टर हमेशा यही सजेस्ट करते हैं कि आप जो भी बिलीव करते हैं आप उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश कीजिए।
हम्म।
अजम्पशंस नहीं बनाइए कि नहीं समझेंगे, नहीं मानेंगे। आप अपने पेरेंट्स को बिठाइए, उनसे बात कीजिए, उन्हें समझाइए, उन्हें कहिए कि मैं आप लोगों के साथ खुश हूँ, मुझे ज़्यादा लोगों की ज़रूरत नहीं है। साथ ही अपनी फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड कीजिए, जिस तरह डॉक्टर ने बताया, उनके साथ बाहर जाइए। जब आप उनके साथ बाहर जाएंगे तो उनके साथ बातें करेंगे और धीरे धीरे आपकी बातें उन्हें ज़रूर समझ आएगी। राइट डॉक्टर?
और there are few people those who are man of few words, उनके गोल्डन वर्ड्स होते हैं,
जी, जो ज़्यादा बात करना पसंद नहीं करते।
नहीं करते हैं।
जी।
ठीक है, मम्मी डैडी को समझना चाहिए कि ठीक है मेरा बच्चा, मेरी बेटी जो है वो ये कैटेगरी में आते हैं, उस वो और कुछ गॉसिपिंग नहीं करेंगे, they will speak only golden words.
एग्जैक्टली, इट्स फाइन. Exactly,
So mama daddy को समझना चाहिए कि मेरा बच्चा जो है वो गोल्डन वर्ड्स का हामी है, मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स है, accept it, what is the problem.
accepted, exactly. साथ ही पेरेंट्स को भी इस बात को समझना है कि ठीक है, कुछ बच्चे होते हैं, उनका नेचर, उनकी पर्सनालिटी होती है कि वो ज़्यादा लोगों से मिलना या ज़्यादा लोगों से बात करना पसंद नहीं करते, एंड इट्स फाइन. आपको अपने बच्चों को अनकंडीशनली एक्सेप्ट करना है।
As long as अपना प्रॉपर केयर करता है, वो खाना खाता है, एक्सरसाइज करता है, उसका बिहेवियर इंटैक्ट है, तो मतलब उसको ज़्यादा प्रोवोक करने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ऐसा लगता है।
राइट जी, एग्जैक्टली। सो साथ ही पेरेंट्स को भी यही कहना चाहेंगे कि ठीक है, कुछ बच्चे होते हैं वो शांत होते हैं, उनकी पर्सनालिटी है, ये उनका नेचर है, आप उन्हें अनकंडीशनली एक्सेप्ट कीजिए। We'll move on to the next question.
Please.
Ji, my mother has developed habit of peeling skin around her nails, is this normal? इनकी जो मम्मा है उन्हें जो हमारे नाखून के आसपास स्किन होती है उसे खींचने की या उसको कुछ करने की आदत है, तो इज दिस नॉर्मल? बहुत लोग ऐसा करते हैं।
ये आदत नहीं है,
नहीं है।
नहीं है, ये एक एंजाइटी है, ये एंक्शियसनेस है।
सो स्किन पील, स्किन पील करना
यस, क्योंकि यहाँ पे मैं एंक्शियस हो जाऊंगा तो मेरा अनकॉन्शियस बिहेवियर यूं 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 you know, actually I don't know, I am doing unconsciously, उन्हें प-, है पता लेकिन कॉन्शियसली पता नहीं है।
उन्हें पता नहीं है। ओके, बाद में जब देखते तो एहसास होता है,
ओ माय गॉड, अभी ये फिर वापस तो ये cycle anxiety, behaviour, anxiety, anxiousness, behaviour, anxiousness, तो ये विशियस साइकिल चलती रहती है।
एक और टेंशन। ओह, तोड़ना कैसे इसे?
तोड़ना नहीं है इसको, ये टूटेगी नहीं।
नहीं टूटेगी।
आपको आपकी मम्मी के साथ में बैठ के उसको बताना है कि मम्मा ये जो है ना, मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं आप कोई चीज़ से डर रहे हो, कोई चीज़ से परेशान हो या कोई आपको डरा रहा है, या आप इंटरनलाइज करके इतना एंशियस हो जाते हो कि you unconsciously you keep doing this thing this thing.
ये साइन है, मतलब it's also a call for help.
ये साइन है, ये showing sign ना, yes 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 yes.
Okay,
तो आप उसको बैठ के सिखाने का, मम्मा nothing to worry, I am there with you, what is the problem, डरते क्यों, किस चीज़ की डर लगती है, अपन उसका हल निकालेंगे।
कंसर्न्स को एड्रेस करें।
हाँ नहीं नहीं कुछ नहीं है, ओके कुछ नहीं है, ठीक है, इट इज ऑल राइट।
ओके, अच्छा, यानी हो सकता है वो बताए भी ना।
ना बताए ना, बच्चे लोग गए, फिर मैं तो फिक्र में हूँ, फिर बच्चे लोग भी फिक्र,
जी जी, पेरेंट्स है, राइट, बच्चे भी टेंशन लेंगे। जी,
तो अच्छा बोलो मम्मा मत बताओ हमको, लेकिन हम हाथ के ऊपर बैंडेज बांध देंगे बिकॉज आपकी स्किन खराब हो रही है and we are concern about your skin.
ओके, ji Ji, right,
आप ये बांध दोगे ना तो जब भी यहाँ पे करने जाएगी ना तो उसको लगेगा कि यहाँ तो बैंडेज है, याद आएगा, याद आएगा तो ये जो थॉट की साइकिल है ना वो टूटेगी।
याद आएगा। Exactly,
एंड देन यू इंटरवीन कि मम्मा nothing to worry, I am there, what is the problem. Because उस टाइम पे उसको पसीना भी आता होगा, उस टाइम पे उसकी हार्ट बीट भी बहुत बढ़ जाती होगी, उस टाइम पे उसके चेहरे का रंगत भी एकदम एंशियस हो जाता होगा।
जी,
नथिंग टू वरी मम्मा, have a glass of water, calm down, I am there with you.
अपनी मम्मा पे ध्यान देना है।
ध्यान देने का है 24 घंटे, बिकॉज शी इज एंशियस.
जी
और over a period of time इतना कनेक्ट हो जाओ कि शी वुड एक्सप्रेस कि हो क्या रहा है।
जी, It will take time but she will,
It will not take time, it will not take time, she just need assurance कि somebody is there with me.
it will not take time. Okay, oh okay, उन्हें अकेला फील हो रहा है।
अकेला महसूस होता है तो ये सारी चीज़ें फील होती है।
जी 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 जी,
जब उसको हिम्मत आएगी कि हाँ मेरी बेटी भी है, मेरा बेटा भी है, मेरा हस्बैंड भी है, now my why should I get anxious.
why to worry. Exactly exactly. So ज़रूरत है आपको आपकी मम्मा को अश्योरेंस देने की। उनसे बात कीजिए, जिस तरह डॉक्टर ने कहा है, उनके हाथ पे बैंडेड बांध दीजिए ताकि जैसे ही वो अपने नेल्स को, अपनी स्किन को पील करने की कोशिश करें तो उन्हें याद आए कि उन्हें ऐसा नहीं करना है और उनका थॉट प्रोसेस टूटे। तब आप अपनी मम्मा से कहिए कि आप मत डरिए, आप अकेले नहीं हैं। और इंशाअल्लाह अगर आप इसी तरह उनकी केयर करेंगे, उनके साथ रहेंगे, उनसे बातें करेंगे, उन्हें वक्त देंगे, तो वो दिन दूर नहीं जब वो अपने कंसर्न्स आपको ज़रूर बताएंगी और इंशाअल्लाह थिंग्स विल बी फाइन.
उसको ये उसके दिमाग में डालने का कि मम्मा you are not alone,
Right right,
जो भी चीज़ है हम लोग सब मिल के उसको फेस करेंगे।
जी। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जिस तरह डॉक्टर ने कहा है, आपको अपने पेरेंट्स को, अपनी मम्मा को ये बोलना है, यू आर नॉट अलोन, आप अकेले नहीं हैं। जब उन्हें इस बात का एहसास हो जाएगा कि मेरे बच्चे, मेरे हस्बैंड मेरे साथ है, तो फिर आई एम श्योर कि कोई भी थॉट उन्हें इतना परेशान नहीं कर पाएगा। सो उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उनसे बातें कीजिए। अगर वो परेशान है, स्ट्रेस में है, एंजाइटी में है, उन्हें पानी दीजिए, उनके साथ बैठकर बात करिए। इंशाल्लाह फिर आप चेंज ज़रूर देखेंगे। Right doctor?
Please.
Will move on to the next question. मेरा आठ साल का बेटा पूरा वक्त बैटल ग्राउंड गेम्स खेलता है और फिर उसी लहजे में घर में बात करता है, क्या किया जाए?
पहले तो आप उसको खेलने देते हो,
पहले खुद फ़ोन देते हैं।
फिर आप बोलते हो कि खेलता है, आप उसको खेलने मत दो ना। बिकॉज द मोमेंट आप ये सोचोगे कि मुझे उसको खेलने नहीं देना है,
नहीं तो फिर जी आपको एफर्ट लेना पड़ेगा जो हमारे पेरेंट्स नहीं लेते हैं।
नहीं, एफर्ट्स नहीं लेना पड़ेगा, आपको एंटायर मम्मी को उसको देना पड़ेगा।
राइट, करेक्ट।
एंटायर मम्मी, खाली मम्मी का टाइम नहीं, मम्मी की एनर्जी नहीं, मम्मी का सोल नहीं, मम्मी का हार्ट नहीं, एंटायर मम्मी उसको देना पड़ेगी।
लेकिन जी जी जी, लेकिन फिर मम्मी इसके पास ये होता है ना कहने के लिए हमें किचन में काम है, हमें ऑफिस का काम है, हमारे फ़ोन में व्हाट्सएप पे मैसेजेस हैं।
ऑल सेट एंड डन,
जी
मेरा बच्चा है, मेरी प्रायोरिटी है, मुझे उसको देने का है। अदरवाइज अगर ये सोचोगे ना तो बच्चा is already into addiction.
right, he is picking up on the language.
Language I am throwing it to you, खाली पिकिंग अप तो यहां तक होता है, मैं एक्सप्रेस भी करता हूं आपके सामने, मतलब कहीं ना कहीं एक स्टेप वो आगे बढ़ा है।
Right right जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली
अभी भी आपके पास ये मौका है कि या तो उसको गेम दो
टाइम है, या तुम वहाँ दो,
या मम्मी दो, you decide.
Choice is yours.
अगर उसको गेम देना है तो क्वेश्चन यहां पे क्लोज हो जाता है। अगर उसको मम्मी देना है तो गिव हिम एंटायर मम्मी। तो उसको एक्चुअली इज आस्किंग कि मुझे कोई भी चीज चाहिए,
इसमें हस्बैंड्स का या फादर्स का रोल नहीं होता।
सबका सबका एवरीबडी, इट इज नॉट छोटा भाई है उसको भी समझाने का कि भाई ही नीड्स।
नहीं
फादर के टाइम पे फादर उसको मिलेगा, मदर के टाइम पे मदर मिलेगा, ब्रदर के टाइम पे ब्रदर मिलेगा, सिस्टर के टाइम पे सिस्टर मिलेगी, सब मिलेगा।
जी जी, तो फ़ोन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
Now you are giving answer. कैसा बोलने का, फादर को बोलने का अच्छा तो आप टाइम पे आ जाओ, हम लोग साथ में एक नमाज पढ़ने साथ में जाएंगे, सुबह उठा के फजर की नमाज को मैं तेरे को लेके जाऊंगा,
जी जी,
शाम को मैं भी आज से मैं सोचता हूँ मैं भी एक्सरसाइज ज्वाइन कर लूँ, चल कम विथ मी ना, मैं भी भाग रहा हूँ वो भी भाग, उसको इतना थका दो बच्चे को।
गेम खेलने की एनर्जी ना रहे।
आई विल नॉट से गेम खेलेंगे नहीं, वो इतना थक जावे। इंटेंशन ये नहीं होना चाहिए, इंटेंशन उसको थकाने का है।
ओके,
इंटेंशन मेरे को मेरे बच्चे के साथ में रहने का है, टाइम स्पेंड करने का, उसको इतना मेरे साथ में थका दो कि सो जावे।
टाइम स्पेंड करना है, स्पेस ही नहीं बचे फ़ोन को लेने के लिए।
हाँ, उससे मैं अटैच हो जाऊं, वो गेम से डिटैच हो जावे।
जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली,
और मैं मतलब मैं ही नहीं, खाली मम्मी नहीं, मम्मी डैडी ब्रदर सिस्टर मासा मासी फूफा फूफी जो भी घर में रहते हैं जॉइंट फैमिली में, एवरीबडी इज रिस्पॉन्सिबल नाउ.
सब एवरीवन। जी
अभी सबको मिलके इसमें जो भी मतलब करीबी रिश्तेदार है, जहाँ फंक्शन होता है, ये बच्चा पहले इनवाइट होगा, उसके साथ में कनेक्ट हो जाओ।
काम करना है बच्चे पे।
जो भी रिश्तेदार है सब उसके साथ में कनेक्ट हो जाओ, स्पेंड टाइम विथ हिम।
जी जी, वो फ़ोन से खुद ही डिस्कनेक्ट हो जाएगा, वहाँ पे डिटैच।
यहाँ पे अटैच, वहाँ पे डिटैच।
तो सबसे पहले हम आपसे यही कहना चाहेंगे कि आप डिसाइड कीजिए कि आप चाहती हैं आपका बच्चा फ़ोन छोड़े, बिकॉज़ अगर वो फ़ोन यूज़ ना करे तो आपको अवेलेबल होना ज़रूरी है। क्योंकि अक्सर हम ये देखते हैं, काफ़ी बार क्वेश्चंस ऐसे आते हैं कि पेरेंट्स खुद बच्चों को फ़ोन देते हैं, देन वो खुद ही परेशान होता, हो जाते हैं कि उनके बच्चे ज़रूरत से ज़्यादा फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ज़रूरत ना ही सिर्फ आपको बल्कि आपकी फैमिली के हर फ़र्द को इस बच्चे को वक्त देने की। आप काफ़ी सारी चीज़ें कर सकती हैं, बुक्स पढ़ सकती हैं, जिस तरह डॉक्टर ने कहा है, इनके डैडी इन्हें बाहर लेके जा सकते हैं, इनके साथ एक्सरसाइज कर सकते हैं, जॉग कर सकते हैं, स्टोरी टेलिंग कर सकते हैं, पेंटिंग कर सकते हैं।
स्टोरी टेलिंग, colour, पेंटिंग कर सकते हैं।
जी, बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं जिसके ज़रिए आप अपने बच्चे से कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप अपने बच्चे से कनेक्ट कर लेते हैं तो वो डेफिनेटली बैटल ग्राउंड गेम्स हो या कोई भी गेम हो, फ़ोन हो, उससे डिस्कनेक्ट ज़रूर हो जाएगा। Right doctor?
मुझे लगता है कि अगर मेरी बहन, मेरी हर बच्ची जो माँ है, अगर ये थॉट कर ले और ये इंटेंशनली अगर अपने बच्चे के ऊपर काम करे कि मेरी हाथ में, मेरी मोहब्बत में इतनी ताकत है कि दुनिया की कोई भी गेम होगी उससे मैं ओवर पावर कर लूँगी। अगर ये इंटेंशन से अगर वो अपने बच्चे को टच करेगी ना, तो मैं समझता हूँ कि you are done.
Exactly, exactly
But वो इंटेंसिटी और वो वार्मथ, वो प्यार, ममता, वो मुझे मेरे हाथ में लानी है,
होना ज़रूरी है। एग्जैक्टली, एफर्ट आपको लेना है तभी आप चेंज देखेंगे।
लेना ही है। चेंज कर दीजिए
जी, will move on to the next question.
Please.
I am 23 and recently one of my friends said that many people are afraid of me. They think I am cold, distant, serious and seem too perfect and independent. Also, they think I look grumpy, cranky and short-tempered. It seems like those traits make me a bit unapproachable. What should I do? Uh, viewers, इनका ये कहना है कि इनकी जो एक दोस्त है, अच्छी दोस्त होगी डेफिनेटली, उन्होंने इन्हें कहा कि जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि ये बहुत ज़्यादा सीरियस है, बहुत इंडिपेंडेंट है, किसी से बात करना पसंद नहीं करती, इन्हें बहुत गुस्सा आ जाता है, हमेशा गुस्से में रहती है। और इन्हें ये लगता है कि मतलब इनकी दोस्त का ये कहना है कि लोग इनसे बात नहीं कर पाते हैं इनकी फेशियल एक्सप्रेशंस की वजह से। तो क्या करना चाहिए इन्हें,
सबसे पहला तो आपको मुबारकबाद,
दोस्त को?
नहीं आपको, क्या आपकी इतनी अच्छी दोस्त है जिन्होंने क्वेश्चन भेजा है, उनको सल्यूट, उनको मुबारकबाद कि इतनी अच्छी दोस्त है कि आपको आईना दिखाती है।
एग्जैक्टली जी, कितनी अच्छी दोस्त है। राइट, आज के वक्त में कोई इतना टाइम नहीं देता किसी को।
जैसे लोग दूर हो गए वैसे वो भी दूर हो जाती।
जी, पॉसिबल था, राइट।
उन्होंने आपको आईना दिखाया है और आपकी वीकनेस दिखाई है।
जी जी,
Now it is your responsibility कि आपकी वीकनेस को आपको स्ट्रेंथ पे कैसे बदलना है।
ओके, जी।
लोग क्या सोचते हैं दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट. मेरा रिलेशन मेरे साथ में कैसा है,
पर्सनल रिलेशनशिप।
मेरे साथ में, मेरा मेरे साथ में रिलेशन कैसा है।
जी जी। Intrapersonal relationship, okay.
अगर वो लोग कॉन्फ्लिक्ट वाला है, अगर मेरे अंदर कॉन्फ्लिक्ट है,
Conflict as in stress,
मैं स्ट्रेस बोलो या कुछ भी इश्यूज मुझे सता रहे हैं, या मेरा ईगो है, या मैं अच्छी नहीं दिखती हूँ या बहुत अच्छी दिखती हूँ, व्हाटएवर कॉन्फ्लिक्ट है मेरे अंदर, मेरे साथ में मेरा कॉन्फ्लिक्ट है,
ओके. जी जी।
तो मेरे फेस पे रिफ्लेक्शन आएगा।
करेक्ट।
93% is non verbal. How much?
93%
93% is non verbal.
यानी हम 93% फेशियल एक्सप्रेशन से कम्युनिकेट करते हैं।
Facial expression, body language, जो भी आप बोलो।
Okay,
7% what you and I speak is only 7%.
really?
It's a science.
Okay.
So 93% अगर मेरी फेशियल एक्सप्रेशन पे अगर कॉन्फ्लिक्ट आता है, अगर गुस्सा आता है, एटीट्यूड आता है, मुझे लोगों को ठीक नहीं करना है,
अपने आप पे वर्क करना है।
मुझे अपने अंदर काम करना है कि कितना कॉन्फ्लिक्ट मेरे अंदर है और उसका रिजोल्यूशन क्या है।
जी
अंदर अगर मेरी पॉजिटिविटी आ जाएगी तो 93% के अंदर पॉजिटिविटी आएगी, और जब 93% के अंदर पॉजिटिविटी आएगी तो मैं एनर्जी कौन सी थ्रो करूंगी?
जी बिल्कुल। पॉजिटिव,
पॉजिटिव। तो लोगों अट्रैक्ट कैसे होंगे मेरे से? I am not talking about that attraction, I am talking about your friendly attraction.
पॉजिटिवली। जी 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 जी। वो जो लोगों को लग रहा है ग्रम्पी वगैरह है, वो सारे जो मिसकंसेप्शंस है।
कभी हाँ, मिसकंसेप्शन नहीं है, राइट है, वो देख रहे हैं ये चीज।
जी जी जी।
ये वेरी क्लोज फ्रेंड ने ऑब्जर्व भी किया है कि लोग दूर जा रहे हैं तुझसे।
राइट। जी जी।
Now you have to work with yourself.
पहले एक्सेप्टेंस लाना ज़रूरी है।
एक्सेप्टेंस लाने के कि हाँ मुझे इंट्रोस्पेक्ट तो करना चाहिए ना, हाँ, कुछ तो है मेरे साथ, क्यों है मेरे साथ में, और मेरे अंदर के अगर कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन हो जाएंगे, अंदर पॉजिटिविटी आ जाएगी, 93% के अंदर पॉजिटिविटी आ जाएगी।
क्यों ऐसा है?
I will start throwing a positive energy towards the people surround me, around me, I will start attracting them. मुझे कैसे पता चले कि ये लोग को मैं अट्रैक्ट कर पा रही हूँ कि नहीं?
हाँ, हाउ?
मेरी लैंग्वेज।
व्हाट?
अभी मेरे काइंड वर्ड्स आने लगे, अंदर पॉजिटिव होगा तो यहाँ से काइंड वर्ड्स ही निकलेंगे ना।
जी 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 जी।
अंदर मैं फ्रस्ट्रेट हूँ,
तो फिर वो गुस्सा ही निकलेगा। जी।
now you are giving answer.
Right.
तो अंदर अगर मेरा काइंडनेस है, मेरे अपने आप को प्यार करने लगा, अपना जो परेशानी है उसको मैंने हील कर दिया,
When you are calm you speak kind.
हाँ, तो आप जब काइंड बोलोगे तो जो दोस्त लोग आपसे दूर चले गए वो नजदीक आने लगेंगे।
या exactly, they will see the change.
They whether they see the change, they don't see the change, at least you will be calm, compose and at peace.
Exactly, you will feel it, right?
Simple as that ना।
जी,
लोग भले आपके नज़दीक नहीं आए, बट आप आप सुकून से हो, आप एट पीस हो, आप प्री ऑक्यूपाइड नहीं हो।
आप तो सुकून से है ना, that's all matters.
That is more and most important.
Exactly, exactly. So सबसे पहले यही कहना चाहेंगे कि आज के ज़माने में जहाँ लोगों के पास एक दूसरे के लिए वक्त नहीं होता, वहीं एक ऐसी दोस्त होना जो आपको बताए कि आप कहाँ गलत जा रही हैं, you should say thank you to your friend. Secondly, अपने आप को इंट्रोस्पेक्ट करना, अपनी खामियों के, या खामियां नहीं कहेंगे, या अगर कोई मसला है, कोई वीकनेस है, तो उसके बारे में अवेयरनेस होना एक बहुत ही अच्छी बात है।
Weakness.
अगर आप अवेयर हैं तभी तो आप उन्हें उस पर काम कर पाएंगी, इम्प्रूव कर पाएंगी। अगर आप अंदर से पॉजिटिव है तो आप बाहर पॉजिटिविटी दे पाएंगी, लेकिन अगर आप अंदर से स्ट्रेस्ड हैं, आपको टेंशन है और आप उसे एड्रेस नहीं कर रही हैं, आप ध्यान नहीं दे, दे पा रही हैं उस पर, तो आपके चेहरे पर दिखेगा, जिसकी वजह से लोग दूर जा रहे हैं। तो सबसे, सबसे पहले आपसे यही कहना चाहेंगे कि आप अपना ख्याल रखें, अपने इश्यूज़ को एड्रेस करें, पॉजिटिव रहने की कोशिश करिए। और अगर आप एक बार पॉजिटिव हो जाएंगी, आपके दिमाग में पीस होगा, सुकून होगा, तो वो आपके चेहरे पे ज़रूर नज़र आएगा। फिर ये सारे मसले डेफिनेटली नहीं होंगे। Right doctor?
Please
Thank you so much अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए।
please आपने मुझे इनवाइट किया और होप ये जो क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन जो है ये बच्ची का, 23 years, very young dynamic बच्ची है, तो please work on yourself and everybody. ये एज के जितने भी बच्चे लोग होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट होता ही है, बट कॉन्फ्लिक्ट को अच्छी तरह रिजॉल्व करो।
राइट, राइट, एग्जैक्टली,
एम्पायर मेकिंग एज है ये लाइफ की, आपका एम्पायर बनाने की ये एज है, आपको कॉन्फ्लिक्ट में उतरने की एज नहीं है।
जी नहीं है, exactly.
Make your empire to the fullest, live to the fullest, imply whatever I have told you. Thank you very much for inviting me, of giving me this opportunity कि मैं आपको आपके इश्यूज़ को, लोगों के इश्यूज़ को एड्रेस कर पाऊँ। Thank you very much.
Thank you so much doctor. Viewers, आपसे यही कहना चाहेंगे, खासकर हमारी यंग जनरेशन से कहना चाहेंगे, stress, anxiety, problems, issues are a part of life. आप इससे डील कैसे करते हैं, पॉजिटिव किस तरह रहते हैं, it's the art of life. तो इस आर्ट को सीखने की कोशिश कीजिए। और जिस तरह डॉक्टर हमेशा कहते हैं, हमारे थॉट्स का, हमारे अल्फाज का, हमारी थिंकिंग का, पॉजिटिविटी का रिमोट कंट्रोल हमारे ही हाथ में है। So why not switch to something positive, हम नेगेटिव क्यों सोचें। और साथ ही अगर आपके कोई मसले हैं, कोई इश्यूज़ हैं, तो डॉक्टर के पास उन मसलों का सल्यूशन है। आप हमें वो क्वेश्चन ज़रूर भेजें, हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपकी टीवी स्क्रीन पर मौजूद है। इसी के साथ टीम Youth Patrol को दीजिए इजाज़त, पर बने रहिए Channel WIN के साथ। पैगाम इंसानियत। शुक्रिया।